आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज एक नया रिजर लेकर आया हूं और यह रिजर जो है इसको बहुत ही रिस्पेक्ट की नजरों से देखा जाता है तो मैं ज्यादा पहेविया ना भुजा के सिधे मुद्धे पर आता हूं और जी यहां दोस्तों बिल्कुत सही पचाना एडविंट जैगर तो अगर आप वेट शिविंग एंथूजियास्ट है तो इस कंपनी का नाम आपने जरूर सुना होगा और अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो आज मैं काफी कुछ इस रिजर के बारे में बताने वाना हूं इसकी पैकिंग और यहां पे आप देख सकते हैं एडविंट जैगर डी-89 एक लिजंडरी जिसे कहते हैं परफॉर्मर वाना जाता है इस तरह की पैकिंग में आता है और यह में इंग्लेंड है शेफिल्ड में यह बनाया जाता है तो पहले आपको रिजर के तरह की करा दो इस तरह की पैकिंग इनों में दी है एक पेपर में लपेटावा है इसको में डालता हूं साइड में करें और कंपनी का इसा दावा है कि जब आप इसकी पैकिंग को खूलेंगे तो मंत्रमुत हो जाएंगे इसकी यह क्रोम पॉलिश को देखके तो जब मेरे हाथ में आया और मैंने इसको अन्रैक किया तो वाकी में मैं मंत्रमुक्त हो गया क्योंकि कमाल की पॉलिश है यहां पर यह मेरे फिंगर के प्रिंट्स देख रहे होंगे कि सो यह क्रोम लाइन है और नर्णिंग की जगह आप इसमें देख रहे हैं यह वर्टिकल लाइन और आपको दिख रहा है यहां पर कॉलर साइड में यह रिटन देनेम अपड़ कमपनी एडविंग जगह और यह राइट आपको दिख रहा है यह एक क्लोज कोम रेजर है इस रेजर के बारे में आपको बताता हूँ इसके थोड़ा बहुत दैमेंशन के बारे में बताया जाए पहले तो वजन जो है इसका 68 ग्रैम्स है और बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही नर्डिंग है मगर मुझे लग रहा है कि यह कहीं फिस्स लेना मेरे हाँ से एन्यवे नौ इस बॉक्स में और क्या है तो यह पुस्तके हैं एडविं जैगर और फोर्स थेंक यू फोर चूजिंग एडविं जैगर इनका एड्रेस एंड इस इस देश्ट लेफलेट और लॉंग इतना बला लेफलेट तो है एपल का आईफोन उन्बॉक्स करने पी नहीं आता जितना इन्हों इन्हों पर लिखा है यहां पर इनके प्रोड़क्स के बारे में उन्हों ने बताया है रेजर शेव इनकी एससरीज बहुत सारी चीज़ बनाते हैं आप इनकी वेबसाइट में जा सकते हैं जिलिट के साथ भी इनके कुछ संबंद बने हैं यहां पर जिलिट के साथ यह जिरिट पर्टिक्लर कंपनी के साथ इनकी कुछ टाइप से कुछ पर बड्स इस नॉट टूंड बाई जिलिट को इस तरह का यह जो है और क्या प्रोडुक्स में आज यूज करूंगा सबसे परे आप उनको देख लीजिए और फिर आज की शेविंग के आप शुरुआत करते हैं चले लेट स्टार्ट लेट मी वाश माई पेस आज का लेखिए परपस क्या है इस रेजर के बारे में इसकी परफॉर्मेंस उसके बारे में मेरे यूजर एक्सपीरियंस जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आगे फिर इसको अपने सुदेशी रेजर के साथ हम कंपेर करेंगी आने बारे विडियोज में तो आज की मेरी जो इस्टबल है आप देख सकते हैं यह अप्रॉक्सिमेटली दो से थाए दिन पुरानी है तो डूझ आप देख से लिडियोज मैं तो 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 टोटें आप प्ली प्रेशेव क्रीम प्रोडेसोड़ को आते बादाव comprehensive यह अर यह अर यह यह क्रम्टाश्टथिक पहली थे विढ्मावच्ट जम्सिम्टीज क्रैमेटली नियों आप यह क्रम्टाश्टश्ट्ट ह slickness और razor glide यह प्रदान करती है and of course एक बड़िया थड़ना एसास एक बात बंदाना भूल गया मैं इस razor के साथ मेरे को यह डर्पी के ब्लेट्स डर्पी एक्स्ट्रा यह ब्लेट्स दिये हैं मगर आज मैं ब्लेट को ना यूज़ करके अपना मन पसंद जिलेट विलकंसन सोड ब्लेट्स यूज़ करने वाला हूं तो सबसे पहले इसको रोड करने दे हैं तो as you can see this is a three-piece razor नव लो लेट्स जीए so you can see the blade gap so अगर आपको देख रहा है blade gap so there is no alignment tissue और बहुत ही हलका सा overhang आप देख सकते हो तो blade बहुत ही असानी से रोड हो गया इसमें अब इसको माना ज्यादा है ये एक बहुत ही might performer है लेट सी so today I am going to use proresso eucalyptus shaving soap और leather बनाने के लिए आज मैं pearl का synthetic ये brush यूज़ करूँगा एक बहुत ही premium brush है और बहुत ही अच्छा लादा बनाता है ये हर समय तो सारे products आज classic है west shaving बनिया के legendary products so I think this much is enough और नियुआ है ज्युआ है लादा है ये प्यूआ है जले लादा कि लादाः लादर बनाने में इस सूप का कोई जवाब नहीं तो एडविन जैगर के बारे में बता हूँ आपको ये कमपनी एक फैमिली ओन्ड बिसनस है और इसको इस्टैब्लिश किया गया था शेफिड में इंग्लेंड में और इसको स्थाफित किया था नीज जैगर दे और उन्होंने जो नाम दिया एडविन ये एडविन एक्चुरी उनके दादाजी उनके ग्रेंट फादर का नाम था जिनके नाम पे उन्होंने इसकी श्रुवात की स्था स्थाली ये अन्होंन फोर दिकिंग वालटी एंड हाई स्थांड प्रोडुक्ट्स विद एक्स्छलेंट बिटिश क्राफ्टमेंशिप् और यह जो रेजर है, इसको पूरी तरह से खुद डिजाइन किया है, नीर जैगर दें तो शेफिल्ड वैसे भी स्टील के काम के लिए काफी फेमस रहा है, राचीन इसकी अगर आप हिस्ट्री बढ़ें तो, इस नोन फर कटलरीज और अब कोस नाइफ्स, फाइन कटलरीज, नाइफ्स, स्टील के काम के लिए शेफिल्ड बहुत फेमस है, बट यह जो डी-89 रिजर है, यह स्टील का रिजर ना होके ब्रास का रिजर है, जिस पर ट्रिपल कोट के गए है, क्रूम के, और कंपनी का दवा है, कि यह सब हैंट पॉलिश किया जाता है, और जो इसका शेविंग हेड है, वो भी अलॉय का है, इस रिजर का अक्सा कमपैरिजन, मरकर 34C से किया जाता है, अब देखते हैं, यहाँ पर एक ऐसे परफॉर्म करता है, कि आएूब पर कान से बदूद की और को है यहाँ, क्रूम देखते हैं चलिए तो आर में पहरी बार इसका यूज़ कर राफटे जीवन काल में अल्मोस्ट दो से धाई दो अफ़ते पहले से मेरे पास आ गिया था ये रेज़र तो let's see how it performs तो Advin Jagger DE89 with chrome line handle loaded with Gillette Wilkinson sword blade which is I am using for the first time let's start as usual first pass with the grain तो मेरे को एंगल डूरने में जैसे कहते ना एंगल आफ अटेक वो डूरने में कोई दिकत ने होई कि थोड़ा रुकता हूं मैं कुछ बोरने से पहले हैं एक साइड की स्टबल रिमूव कर लूँ कि यूनों आप जब बच्चे ऐसे हो जाते हो जब आपको इस तरह के नए प्रोड़क्स में मिलते हैं यू बिकम जल्ट लागे के अच्छा एंगे मेरे साब तो अक्सर होता है ऐसा तो एस साइड के जल्ट При Major ग्या प्रोड़क्स में मिलते हैं इस वेरी माइड रेजर और इस हैंडल में मेरी उंग्लियां पिसल रही है तो मैं क्या करता हूं वैसे कई हैंडल के साथ आता है लेंथ में और नर्लिंग में भी है तो अब जो है मैंने अप्लाइ कर दिया है तो ना इस नॉट गूंट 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 खूंट गूंट ऑाशफ गूंस वैंजर गूंट बड़ी है तो बाल टत्री सम्स्दों गोड़ी है हूं हूंट टतुंटै कर गूंटै कर दो डिला ह daha गूंट गूंट Commissioner कि बहुत ही बेत्री और कुछ भी स्टबल बची नहीं है एक्सेट इस एरिया में और हरका से यहां पर है पूरी तरह से शांदा तरीके से इसने मेरी ब्यर्ट का सपाया कर दिया मगर मानेंगे नहीं दूसरा पास भी करेंगे झाँ कि लेर समाना कर दो ही 56 भासे बार है endức करेंगे लाल परे कर दो हॉत है कि लुब में ड़र से इसने मेंगे जाल पासप बचल भानेंगे कि बहां पासे बगॉ़के इसने प्रशूंग प्रूल तो जो इंटेनेशनल शेविंग कम्मुनिटी के जो ब्लॉक्स होते हैं उसमें इस रिजर के बारे पे मैंने बहुत कुछ बढ़ा है बहुत तारीफें हुई है और कुछ लोगों ने इसकी बड़ी थोड़ा बहुत बुराइया में की हैं इसकी तारीफें सुनिए बने हैं हलका आपको और यू फीड़बैक आ रहा होगा तो ऐसा नहीं कह सकते कि इसमें ब्लेट चैटर नहीं है हलका सा भगबारीक ब्लेट चैटर है कि इसमेट बड़ी खुतर है तो इसका हेंडल ब्रास का है मगर इनके हाइंड रेजर जो आते हैं वो स्टेले स्टील का भी आते हैं जो कि 100 पॉंड्स बंटेन अंड्रेट अंड्रेट पॉंड्स के आसपास बढ़ते हैं अजय को करें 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 रोलिंग स्टोन का नाम सुना है अपने एक बैंड ग्रूप है इंग्लेंड का रॉप बैंड उसके जो लीड गिटारिस्ट हैं सिंगर है माइक जेगर पहले में ना सुच गहें इनकी खांदान के तो नहीं है बहुत ही वाईयाद मजा करता हूँ है कभी को लिए वाईसे रॉलिंग स्टोन इस वन फ्याविविट मैंड्स ब्रिटेन ने लोगों को शेविंग का बढ़िया उंदा समाम देने के साथ-साथ बहुत बड़े बड़े बैंड भी दिए हैं बीटल्स आदे लोगों कह रहेंगा भाईया दाड़ी कर दो तू बीटल्स वस बेस्ट इन लिवरपूल कर दो घंज मेरा कर दो में खूड़े गिवरपया लोगपने!! बार कर दोक्दी था यक बा مثी झाउनर की जने गिवरों की दोोमत के बादल ई弟ल्स समाम ईतने भाईया की अया का दो टूकल आपको बिना सोप के क्यों अपनी तौचा को खुरच रहा हो कि आपको दिखा दूँ कि मैं पोर्षेप में आज करने वाला हूं फिर रिजब के बार आते हैं आपको वी बार आपको आपको देखा है अच्छु आपको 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 यहां है बहुत थंड़क प्रदान कर रहा है तो उसकी विर्यास को नुट्राइज कर रहा है इसके बंड़िंग सैसेशन को so let me wash my face again बहाती उम्दा बहाती भेत्री खवप शवप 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 so you can see पुरी तर से smooth so today I am going to apply पुरी तर से शवप कि अब बहुत ही उंदा आफटरशिव है मेरा अब मेरे को बहुत अच्छ रखता है इसमें कोई भी ऐलकॉओल का ब्लास्ट नहीं है वह होता है इकदम से आपको एक वह बढ़िंग सेशन टेल होता है मैं अच्छ राभी ऐखा भी कुल नहीं होता है तो one of my favorites, aftershave And To soothe down my skin I am going to use same progresso aftershave balm चलिए तो आते हैं मुद्दे पर मुट्स माइ व्यूज अबाउड इस रेजर फंटास्टिक एक्सलेंट बहुत ही बेदरी रेजर है अगर आप इंवेस्ट करना चाहो तो कर सकते हो कहा से मैं प्रोक्यूर किया है उसके लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा और जो लोग डेली शेवर्स है रोज मॉर्निंग में या शाम को या रात को शेव रोज करने वाले हैं उनके बहुत ही भेतरी जो है टूल साबित होगा और क्योंकि मैं रोज शेव करता हूं वीडियो बनाने जो है वो दूसरी वाली रणिंग का जो हैंडल था उसको मेरे को शायल ओर करना चाहिए था यह थोड़ा सा स्लिपरी है बट नो इशूस मैं इसको अलम के साथ अपनी उग्लियों को इसको फिसलने से बचा सकता हूं बट ओर ओर वेट और जो है इसकी ग्लाइट वो अवल जो हुआ पड़के टॉप क्लास और अभी तक तो यह पोलिश यह सर्से नरका था कि आपको बड़ा शानदार लगने वाला प्रडक्त तो उन डवाल दावत बहुत नाक्ट बहुत ही बहुत था पत्रिंग के कि मढ़क है इस से तो अबॉत यह पहत्री है कि बहुत नाद ब प्रोएसो के बारे में ज्यादा पोलने की जड़ूत ही नहीं है इस अगे ना क्लासिक वेट शेविंग जितने भी जो एंतूसियास्ट है उनके बीज में प्रोडुक्स बहुत ही पॉपलर है तो फंटास्टिक सोप इसके बारे में मैंने आपको क्रीम भी है इसके बारे मैं चुट गई प्रीशेव में यह मेरी बेहतरी प्रीशेव क्रीम है हर समय जब भी मेरे को थोड़ा थंड़क चाहिए होता है और एक स्मूध परफोर्मस चीह होती ही तो महमें शाहिए इसको अप्लाइब रहा हूं तो आल दे प्रोडुक्स आप गिवन में टोटली फंटास प्रीशेव में तो आज के लिए इतना काफी बिलते हैं ब्रेक के बाद अब नाई कंपैरिशन में लेकर आऊँगा और थोड़ा इसके शेविंग हैंट की जो इसकी शेविंग जो मेंटरी असके हैट की उसको तुछा कंपेर करूंगा और किन-किन जो माइड परफोर्मस अपने सव्देशी रेजों में उनके साथ कंपैर करेंगे मरकर ठटीफूर सी के साथ इसको कंपैर करेंगे इस तरह की शेव लेकी आऊँगा आए आपके सामने तो तब तक बस अपना ख्याल रखे एपने परिवालों का ध्यान रखे अपने गोस पर फोकुस रहिए शेव बाइब बाइब्छा, चाहिछों.